आज हम बना रहे हैं मज़दार से मूली के बराथे मूली के बराथे बनानी के लिए हैं पर मैंने आदा किलो के करीब मूली दो कर चील दीती अब मैं इसको इस साइट से ग्रेट कर लूँगी बहुत बारीक हमें से ग्रेट नहीं करना है तो देखिए यहां पर मैं इसको जो हमने मूली अली है उनको मैंसे ग्रेट कर लूँगी तो यह हमारी जो जितनी भी मूली थी वो मैंने ग्रेट कर ली हैं अब मैं इसका जो एक्सेसिव वाटर है वो ड्रेइन करूँगी तो उसके लिए मैं तो सीव यूज करूँगी आप चाहें तो मसलन क्लोथ का भी इस्तमाल कर सकते हैं तो यहां पर देखिए जो एक जो चुका है जो एक पानी फो जाए अब तब तक जब तक हमारी मूली थोड़ा से ड्राइ हो रही है तब तक मैं एहां पर टियार करने के लिए यहां पर मैंने तीन कप अटा लिया है उसमें मैंने वरट टी स्पून अजवाइन भी आड़ करती है इससे बहुत तकरीब यहां पर आड़ करियेगा तकरीब वन टीस्पून के करीब मैंने यहां पर नमक अपने डेस्ट के साफ से कम जादा कर सकते हैं और उसके अलावा 2 तीस्पून उसमें मैंने तेल भी एड़ कर रहा है तेल आड़ करने से जो हमारे पराठ हे तयार हूंगे वू कांफी खसता होंगे तो यहां पर मैंने दो तीस्पून के करीब तेल भी आड़ कर दिया है दो तयार कर लिए हमें ध्रवात स्वाथ बहुत जाद सौफ्थ भी हो नहीं हूँ है तो when my कंसेस्टेंसी हमें उसकी रखनी है एक स्मूथ हम उसका तयार कर लेंगे ताके बहुत मज़े की खस्ता से पराथे हमारे तयार हो अच्छे से नीट करके हमारा जो डो है वो तयार कर लिया है अब इसको बीच से 25 मिनिट के लिए मैं इसको सेट होने के लिए छोड़ दूगी अधर हमारी मूली है उसका भी पानी वह पे देखिए ड्रेन हो रहा है और आप चाहें अगर आपको जल्दी है तो आप मजलिन क्लोथ का भी यूज कर सकते हैं यहां पर आराम से जो पानी हो ड्रेन हो रहा है जब तक हमारी मूली का पानी ड्रेन हो रहा है और हमारा डो कर रही हूं और उसके अलावा इसमें वन टीस्पून मैंने जीरा भी आड़ कर दिया है सॉल्ट आड़ करेंगे टीस्ट के हिसाब से आधा इंच का उसमें मैंने द्रग का टुकड़ा भी आड़ कर दिया है और इसके अलावा इसमें मैं वन टी स्पूर को डाट कर रहे हूं सब चीजों को मिक्स करकर अच्छा सा एक स्मूज सा पेस तयार कर लेंगे देखें यहां पर एक स्मूज सा पेस तयार है चट्नी हमारी कम रेडी है 20-25 मिनिट हो गए तो यहां डो भी हमारा सेट हो चुका है जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अलावा हमारी जो बूली है असे भी पानी जितना भी हमें हमें ड्रैन करना था वो ड्रैन हो चुका है अब आगी का प्रॉसस्त शुरू करते हैं मूली इंक ड्राइब ऐसे एक बाउन में ट्रांसवर कर लिया है उसे पहले इसमें मैंने वन टीस्पून के करीब लान मिर्चा अढ़ी है आप चाहें तो मिर्च थोड़ी कम जाद आपने टेश के असाब से कर सकते हैं वन टी स्पून के करीबी मैंने यह पर हल्दी आड़ कर दी है और वन टी स्पून ही इसमें मैंने कुरिणना पाउडर भी आड़ कर दी है नमक हम अभी आड़ नहीं करेंगे क्योंकि यह नमक आड़ करने के बाद मूली पाली छोड़ देगी तो यहां पर मैंने 1 teaspoon बना हुआ जीरा आड़ कर दिया है और 1 teaspoon मैंने गरा मसाला पाउडर आड़ कर दिया है उसके अलावा इसमें मैं एक हरी कटिवी मर्च भी आड़ कर दूगी वो optional है अगर आपको जाता spicy नहीं पसंदे तो आप इसे skip भी कर सकते हैं उसके अलावा half teaspoon इसमें मैं खटाई भी आड़ कर रही हूं सब चीजों को अच्छे से mix कर लूगी and last में जब हम हमारी जो stuffing तयार हो जाएगी तब मैं इसमें नमक आड़ करूगी पहले से नमक आड़ नहीं करेंगे तो सब चीजें देखे मैंने आड़ कर दी हैं तो यहां पर देखे सब चीजों को mix कर लिया था एन अब लास्ट मैंने इसमें नमक आड़ कर दिया है नमक करने के बाद फॉरण ही हमें इसके पराटे तयार करने पड़ेंगे वन्ना जो मूली से हमने पानी ड्रेन किया था उसका फाइदा नहीं होगा और मूली दूबार से पानी चोड़ देखे तो यहां पर रोवी हमारा तयार है एंड अब मैं इसके बॉल्स तैयार करेगे इसमें मूली की फिलिंग कर बूंगी कि यहां है पर मैंने पीड़ तियार कर लिया था चौन फिल स्टाफिंग G अब सब सारी साइडों से बंद कर लूँगी स्टाफिंग इकमोनटीटी आ को पर साफ से कमचाइड कर सकते हैं तो देखे चैनल अदर भड़के हमारा जो पराठा आप और break देखिए अभी प Caribbean के पराता प्राटा इस इस को मैं अभी पैर ददनी ?... एक रधार अब मैं आधा प्राटा पे पिरिया हुए.... तो देखीए.... अब इसको अच्छे से्प पराटा is ना शज maraday सेख लिया है선 देखिए.. जो खे शचाराटा मुली पराटे हैसं.. तो प्रिस्पी मूली के पराठे हमारे एकदम तयार हैं चलिए जी अब गरम गरम इने हम सोफ करते हैं करते हैं